नमस्कार दोस्तों एंड हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हम सबके अपने YouTube channel Guruji ka School में। तो कैसे हैं आप सब? तो इस बार SSC MTS 2021 के एग्जामिनेशन में MTS के पोस्ट के साथ साथ हवलदार की पोस्ट भी आई हैं और आप सबने एग्जामिनेशन दिया उसका, टीयर वन की आंसर कीज़ आ गई हैं, आपके अच्छे खासे मार्क्स भी बन रहे हैं। अब आपके मन में कुछ सवाल चल रहे हैं कि जो हवलदार की पोस्ट है ये MTS से बेहतर है या नहीं, या वर्क एस्पेक्ट क्या है इसमें, हॉलीडेज़ क्या रहेंगी, प्रमोशन क्या है। प्रमोशन का सबसे बड़ा सवाल है। काफ़ी मित्रों ने मुझे कहा है, जो आप सब व्यूअर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, एंड सब्सक्राइबर से याद आया, अगर आपने अभी तक SCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ SCRIBE कर लें एंड बेल आइकन दबा लें ताकि आपको अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहें। तो काफ़ी लोगों ने मुझे बोला है कि ब्रदर ये प्रमोशन नहीं है क्या इसमें? तो I was surprised कि प्रमोशन क्यों नहीं होगा भाई, ये तो एक स्टार्टिंग जॉब है, 1800 ग्रेड पे से जो स्टार्ट हो रही है जॉब, तो प्रमोशन तो इसमें होना चाहिए। तो बोले कि काफ़ी यूट्यूबर्स कह रहे हैं कि प्रमोशन नहीं है। Then मैंने खुद चेक की कि काफ़ी वीडियोस चेक की एंड जो रिक्रूटमेंट रूल्स हैं सीबीआईसी में वो चेक किए कि प्रमोशन होता है या नहीं। तो प्रमोशन होता है, वो मैं आगे वीडियो में बताने वाला हूँ कि वो किस प्रकार होता है, क्या क्या आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज होते हैं, बाकी आपकी सैलरी क्या रहेगी, Uniform होती है या नहीं। तो Uniform की तो मैं अभी बता देता हूँ, Uniform आपकी होती है, ठीक है। सैलरी क्या होती है, Transfer क्या होते हैं, वो बात करेंगे। तो ओवरऑल सारी बात करेंगे एंड कंपैरिजन वीडियो नहीं है अभी MTS से, MTS के लिए कंपैरिजन इसका एक सेपरेट वीडियो में करेंगे। इस वीडियो में सिर्फ इसको एक्सप्लेन कर रहे हैं हम, ठीक है। सीबीएसई या Customs में आपका जो CGST या Customs में है आपका ये पोस्ट हवलदार की, ये कब बनी, इसका आगे क्या एस्पेक्ट है प्रमोशन का, Transfers का, बाकी सभी बातें करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप सबसे यही रिक्वेस्ट है कि चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को SCRIBE करें एंड बेल आइकन दबाएं, जिससे कि आप आने वाली वीडियोस मिस ना कर पाएँ एंड हम सब भी एक साथ मिलके कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेटिव एक दूसरे के साथ शेयर करते रहें एंड Telegram Group से जुड़ जाएं, जिससे कि आप बाकी कैंडिडेट से जुड़ जाएं। तो अभी शुरू करते हैं आगे। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर आता है, central board of indirect taxes, ठीक है। इसमें आपकी Customs है, CGST है, नारकोटिक्स है, ठीक है, डायरेक्टरेट्स हैं, DGPM and CBN, central bureau of narcotics, ठीक है, ये सभी हैं। Then अभी बात करते हैं इसमें Medical कंडीशंस क्या होंगी। मेडिकल्स में काफ़ी का क्वेश्चन था कि क्या Medical है, स्ट्रिक्ट Medical है या नहीं। देखिए, इंस्पेक्टर का भी Medical होता है CGST में या सीबीआईसी में, तो क्या होता है कि नॉर्मल उनकी दौड़ होती है, वो इसमें दिया हुआ है कितने मीटर की होती है, वो भी हम देख लेंगे। जो फिजिकल क्राइटेरिया वो होता है, चेस्ट मेजरमेंट होता है, ठीक है, एंड रनिंग होती है, साइकिलिंग होती है, ठीक है, कुछ में साइकिलिंग नहीं भी है।
लेकिन बाकी जो सीरियस Medical है वैसा नहीं होता, वो फिजिकल हो गया। Medical की बात करें तो नॉक नीज हुआ, फ्लैट फुट हुआ एंड बाकी टैटूज़ वगैरह, ऐसा कोई सीन नहीं है इसमें, ठीक है, कि टैटूज़ वगैरह कोई सीन है। अगर होता तो नोटिफिकेशन में मेंशन होता, जिस भी एग्जामिनेशन में सीरियस Medical होता है वहाँ पे मेंशन होता है, या तो डायरेक्ट नोटिफिकेशन में होता है या किसी एनेक्सर में या अडेंडम में होता है, ठीक है। मैंने Medical कंडीशन चेक की तो इसके बारे में कहीं स्पेसिफिक इन्होंने ये नहीं दिया है अलग से नोटिस या आ, कोई पीडीएफ वगैरह कि इसका स्पेसिफिक कोई Medical होता है। इन्होंने फिजिकल के बारे में दिया है, वो हम देखेंगे अब रिक्रूटमेंट रूल्स में, बट Medical के बारे में कोई इशू नहीं है। हाँ, यहाँ पे एक बात देखने वाली है, वी एच कैंडिडेट्स के लिए कोई वैकेंसीज नहीं है, तो जाहिर सी बात है आपकी आई साइट बिल्कुल ख़राब नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अगर कोई ये वी एच कैंडिडेट है तो वो इसके लिए एलिजिबल नहीं होगा। हाँ, आप स्पेक्टिकल्स लगा रहे तो चल जाएगा। कलर ब्लाइंडनेस भी एक इश्यू हो सकता है, क्योंकि MTS में कहीं पे भी मैंने सुना नहीं कि कलर ब्लाइंडनेस एक इश्यू रहा है डिस्क्वालिफिकेशन के लिए, बट इंस्पेक्टर के लिए इसमें सीबीआईसी में डिस्क्वालिफिकेशन होता है, वो एक्सेप्टेबल नहीं है। वहीं हवलदार भी आपका एक तरह से फोर्स नेचर का हो गया, आपका पुलिस नेचर का है, तो इसमें आपका कलर ब्लाइंडनेस एक इश्यू हो सकता है, तो बेहतर होगा आपने MTS की पोस्ट अपर चूज़ की हो, ठीक है। एंड अभी बात करते हैं आगे डिटेल्स में। तो सबसे पहले जाते हैं हम इसके फॉर्मेशन कब हुई, तो I think ये इसका नोटिस है, नहीं ये सुपरिटेंडेंट का है। एंड फॉर्मेशन हुई इसकी 2008 में। 2008 में पहले क्या होता था, सिपाही की इनकी पोस्ट होती थी, then वो पोस्ट चेंज की गई, ठीक है। एंड 2008 के बाद सिपाही, सिपाही बोलते हैं इंग्लिश में, एंड सिपाही और हवलदार को एक साथ मिला दिया गया। एंड 2013 के बाद शायद ये रेगुलर हो गया था, ठीक है। 2008 में इंट्रोड्यूस की गई ये पोस्ट, एंड 2013 के बाद सिपाही और हवलदार को मिक्स कर दिया गया। Then उनके जो ग्रेड पे थे वो भी डिफरेंट थे। बाद में उनको जो सेवन्थ पे कमीशन के अकॉर्डिंग 1800 ग्रेड पे के अकॉर्डिंग जो 18,000 मिनिमम बेसिक वाला बनता है वो कर दिया गया। अब इसके आधार में जाते हैं हम, ठीक है। ये इसके रिक्रूटमेंट रूल्स होते हैं, किसी भी डिपार्टमेंट में किसी भी पोस्ट पे आपके रिक्रूटमेंट करने के लिए कुछ स्पेसिफिक रूल्स होते हैं, उसमें उसकी सारी डिटेल्स दी होती है कि क्या क्या आपकी कंडीशंस चाहिए, क्या क्या क्राइटेरिया होना चाहिए, ठीक है। तो ग्रुप सी की है ये, नॉन गजटेड नॉन मिनिस्ट्रियल, अठारह हज़ार बेसिक से लेके छप्पन हज़ार नौ सौ तक जा सकता है आपका maximum, up to a span of forty years. अगर मान लो आप बीस साल की उम्र में लग जाते हो तो इतना तक पहुंच जाओगे आप, अगर आप प्रमोशन नहीं होता, प्रमोशन हो जाता है बट।
अठारह से सत्ताईस साल की आपकी एज लिमिट है इसमें, वो नोटिफिकेशन में भी मेंशन था। मेल कैंडिडेट्स के लिए फिजिकल स्टैंडर्ड हैं, हाइट 157.5, रिलैक्सेबल है 5 सेंटीमीटर इन कंडीशंस में अगर आप ये जगह से आते हो, ठीक है। चेस्ट 81 सेंटीमीटर होनी चाहिए और मिनिमम एक्सपेंशन होना चाहिए आपका 5 सेंटीमीटर, फुल्ली एक्सपेंडेड इतनी होनी चाहिए और मिनिमम 5 सेंटीमीटर का एक्सपेंशन होना चाहिए। फिजिकल टेस्ट आपका 1600 मीटर 15 मिनट में एंड साइकिलिंग आपकी 8 किलोमीटर इन 30 मिनट्स। ये आपका दोनों में नहीं है, नोटिफिकेशन में क्लियरली मेंशन भी है। एडेंडम आया था कि डायरेक्टरेट्स में ज़रूरी नहीं है कि आपका साइकिलिंग, वॉकिंग ज़रूर होगा आपका, ठीक है। एंड फीमेल कैंडिडेट्स के लिए आपका हाइट 152, वेट 48, फीमेल कैंडिडेट्स के लिए वेट दिया हुआ है 48 ज़रूर होना चाहिए, ठीक है। Height relaxable by 2.5 centimetre and weight by 2 kgs in case of this this conditions, ठीक है। ये फिजिकल टेस्ट दिया हुआ है इन्होंने। अब आते हैं मेन रूल्स पे। एक बात मैं आपको बता दूं, शायद आपको किसी ने ना भी बताई हो, 80% इसमें रिक्रूटमेंट डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होती है। MTS में किसी भी डिपार्टमेंट में 100% डायरेक्ट होती है। यहाँ पे 80% हवलदार की जो post है वो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होती है। डायरेक्ट का मतलब एग्जाम लेके एसएससी कंडक्ट कराए या कोई भी डिपार्टमेंट कंडक्ट कराए, ठीक है, एसएससी कंडक्ट कराता है। 20% आपका जो होता है वो MTS से हवलदार में आते हैं। अब don't know कौन चूज़ करता होगा हवलदार, लेकिन कुछ ऐसे भी होते हैं जिनको बेनिफिट लगे तो वो चूज़ करते हैं हवलदार की post को, ठीक है। एंड ये बात होगी हवलदार की। इसके बाद एक प्रमोशन होता है आपका 3 साल के बाद हेड हवलदार का। तो जो हेड हवलदार की post है ये हो जाती है आपकी 1900 ग्रेड पे, ठीक है, 19,900 से 63,200। एंड ये आपकी 100% प्रमोशन से, सिर्फ प्रमोशन की ही बेस पे इसमें एंट्री होती है। हवलदार जो होगा लेवल 1 में उसका 3 साल के बाद इसमें प्रमोशन होगा। 3 साल के बाद वो एलिजिबल हो जाते हैं। अगर सही से आपका टाइमली प्रमोशन आए, सारे रूल्स हों, तो 3 साल में आपका प्रमोशन हो जाएगा। अब बात करते हैं क्या इसके बाद कोई प्रमोशन है या नहीं है, तो बिल्कुल प्रमोशन है। अब आते हैं हम टैक्स असिस्टेंट के रूल्स में, ठीक है। एंड टैक्स असिस्टेंट के रूल्स में जाने से पहले एक बार यही बात करते हैं हम, Uniform होती है या नहीं। Uniform होती है आपकी खाकी Uniform होती है, ठीक है। एंड सैलरी कितनी, सैलरी हमने बात कर लिया, 18,000 से बेसिक शुरू होता है। इसमें आपके अलाउंसेज होते हैं, डीए अभी 38% होने वाला है, 34% ऑलरेडी है, तो अप्रोक्स आपकी ग्रॉस सैलरी 32,000 होगी, ठीक है। And in hand salary current में अगर आपकी ज्वाइनिंग होती है तो लगभग लगभग आपकी 29 के अराउंड ट्वेंटी एट के अराउंड एक्स सिटीज़ में आपकी सैलरी होगी। When Y and Z cities में आपकी डिफरेंट रहती है, दो दो हज़ार आप कम कर लो उसमें, ठीक है। ये सैलरी की बात होगी आपकी। एंड Transfer की बात करें तो हम C B I C and customs में Transfer नहीं है, डायरेक्टरेट्स में आपका ऑल इंडिया लेवल की पोस्टिंग रहती है तो वहाँ पे Transfer पॉसिबल है, ठीक है। डायरेक्टरेट्स में पॉसिबल है, कमिश्नरेट्स में नहीं है। अब बात करते हैं वर्किंग आवर्स कितने होते हैं। वर्किंग आवर्स आपके अगर ऑफिस में पोस्टिंग है तो आपके वही ten to six, nine to five जिसे हम बोलते हैं, वो एक्चुअल में नाइन टू फाइव नहीं होता, वो टेन टू सिक्स के अराउंड बन जाता है। सा-, साढ़े नौ से शुरू होता है ऑफिशियली एंड शा-, शाम को छः सात बज जाते हैं नॉर्मली आपको। MTS हुआ या आपका, अ, हवलदार हुआ, उनको बच जाते हैं इतना टाइम। एंड वर्किंग डेज हम नॉर्मली सैटरडे संडेज ऑफ होते हैं आपके, अ, सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफिस में, बट इन केस आपकी फील्ड में ड्यूटी है एंड एयरपोर्ट वगैरह पे ड्यूटी है तो वहाँ पे तो आप ऑफ पॉसिबल नहीं है ना, वहाँ पे तो आपकी, अ, सैटरडे संडेज को भी आएंगे यात्री, तो उनकी चेकिंग ज़रूरी है, ठीक है। Customs वगैरह का जो होता है आपका वो होता है पोर्ट्स पे बेसिकली, और वो आपको जो उनके कमिश्नरेट्स दिखेंगे वो उन्हीं सिटीज़ में दिखेंगे जहाँ पे पोर्ट्स लागू हैं, मतलब कोलकाता हुआ, चेन्नई हुआ, इधर मुंबई हुआ, ठीक है, तो वहीं भी आपको दिखेंगे, त्रिवेंद्रम में भी है, ठीक है। एंड अब बात करते हैं आपकी, अ, Working Hours/Days हो गई, हॉलीडेज़ कितनी होती हैं, वीकली हॉलीडेज़ होती हैं, then आपकी जितनी भी गजटेड हॉलीडेज़ होती हैं वो सभी आएंगी। मैंने मेंशन किए हुए हैं एक्चुअली सारे पॉइंट्स ताकि मैं भूल ना जाऊं। तो हॉलीडेज़ सारी आपकी जितने भी गजटेड हॉलीडेज़ हैं सारी एप्लीकेबल होंगी। Uniform की बात करें, Uniform होती है आपकी खाकी Uniform होती है, डार्क शेड में खाकी Uniform होती है। एंड Medical की बात हमने कर ली। अब बात करते हैं प्रमोशन की, तो हेड कांस्टेबल सॉरी हेड हवलदार तक तो हमने बात कर ली है। अब बात करते हैं टीए की। जो टीए का होता है टैक्स असिस्टेंट होता है बेसिकली, ये, ये सीबीडीटी में भी होता है आपका, सीबीआईसी में भी होता है। तो टैक्स असिस्टेंट के लिए क्या आपके रिक्रूटमेंट है या क्या आर आर्स हैं, रूल्स हैं रिक्रूटमेंट के, ये है आपका, ठीक है। ये 75% डायरेक्ट होती है एंड 25% प्रमोशन ओनली होती है। ये डायरेक्ट रिक्रूटर्स के लिए है रूल्स की, अ, ग्रेजुएशन होनी चाहिए, 8000 की डिप्रेशन पर आवर होनी चाहिए एंड ठीक है। बाकी अब बात करते हैं हम प्रमोशन वाले के लिए। प्रमोशन की बात करें मेनली हम, prescribed for direct recruits will apply in case of promotees. Promotees में जो आपके एजुकेशन रूल्स है वो अप्लाई नहीं होंगे, ठीक है। पहले इनके में रूल था शायद ऐसा, ये नए आर आर आए हैं कि सेम रूल जो आपका ग्रेजुएशन है वो ज़रूरी है, यहाँ पर नहीं है, तो मतलब जाहिर सी बात है वो कंडीशन आपकी नहीं है कि ग्रेजुएशन होनी चाहिए। सेम आपका इनकम टैक्स में भी होता है, वहाँ पे भी नहीं होती। एंड प्रोबेशन पीरियड है डायरेक्ट, डायरेक्ट रिक्रूट्स के लिए आपका 2 साल का होता है And 75% direct recruitment होती है एंड 25% प्रमोशन ओनली, ठीक है। एंड, uh, प्रमोशन किससे होता है? आपका 1900 ग्रेड पे से प्रमोशन होता है। uh, जो भी आप 1900 ग्रेड पे पहुंच चुके हो उनका कितना साल का सर्विस होना चाहिए? 8 साल का सर्विस होना चाहिए कम से कम। अ, अगर एलडीसी गया कोई लेट्स सपोज सीबीआईसी में तो उसका 8 साल का सर्विस होना चाहिए टीए बनने के लिए, ठीक है। टीए का आपका ग्रेड पे होता है 2400, 25,500 से आपकी बेसिक शुरू होती है वो, ठीक है। एंड अब बात करते हैं, अगर आपका टाइम कम है एलडीसी पोस्ट में, हेड हवलदार में, तो आपका टोटल टाइम गिना जाएगा 11 साल होना चाहिए। मल्टीटास्किंग स्टाफ काउंट करके, एलडीसी काउंट करके और आपका हेड हवलदार और हवलदार और मल्टीटास्किंग स्टाफ काउंट करके टोटल 11 साल का सर्विस टाइम आपका होना चाहिए, सर्विस पीरियड, ठीक है। And LDC, havildar and multitasking staff, मतलब आप तीनों ही पोस्ट में गए हो, ऐसा भी पॉसिबल जैसे मैंने बताया कि 20% आपका MTS से भी जाता है, तो 20% MTS जाएंगे तो MTS प्लस हवल, हेड हवलदार प्लस एलडीसी, अगर आपने किसी में भी, अ, काम किया है तीनों में, तो 11 साल कम से कम होना चाहिए। आपका ड-, सेम टाइपिंग टेस्ट रहेगा। एंड, uh, एसएससी के रैंकिंग पे आपका, अगर आपके सीनियर्स हैं, मतलब जिनका रैंक हाई है, तो उनको प्रायोरिटी दी जाएगी। अब बात करते हैं सीनियर टीए के बाद, सॉरी टीए के बाद क्या प्रमोशन है। पहले सीनियर टीए का होता था आपका 3 साल में, बट वो चेंज कर दिया इन्होंने। एंड उसके अकॉर्डिंग अब आपका जो प्रमोशन होता है वो होता है 10 साल में टीए से executive assistant total, and then executive assistant के बाद इंस्पेक्टर में आपका 5 साल में ये टाइम दिया हुआ है। बाकी कंडीशन आप, uh, देख लेना, इसमें नोटिफिकेशन मैं शेयर कर दूंगा, ठीक है। ये इंस्पेक्टर है for direct recruits and promotion के लिए आपके क्वालिफिकेशन आपकी चाहिए होंगी, ठीक है। एज क्राइटेरिया नहीं है प्रमोशन के लिए, बट, uh, एजुकेशन क्वालिफिकेशन ला-, लागू होंगी आपकी, ठीक है। तो टोटल टाइम आपका कितना लगेगा इंस्पेक्टर तक पहुंचने में? मान लो 3 साल में आप, अ, हवलदार से हेड हवलदार, ठीक है, देन इससे आप टीए जाओगे 8, 3 और 8 कितना हुआ 11 साल में। टीए से आप जाओगे ईए एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट, ये जाओगे आप 10 साल में, ये जाओगे आप देन इंस्पेक्टर 5 साल में, 10 5 15 और 8 23 और 3 26 साल में आप इंस्पेक्टर बनोगे। मोटा मोटी आपकी 26 साल लगने वाले हैं इंस्पेक्टर बनने के लिए, ठीक है। देन इंस्पेक्टर के बाद एक और पोस्ट तक आप जा सकते हो, वो है सुपरिटेंडेंट की पोस्ट आपकी, ठीक है। इसमें आपका, अ, सर्विस पीरियड कितना होना चाहिए, बाय प्रमोशन ओनली पोस्ट है आपकी ये। एंड Inspector in the paid bed plus grade pay तीन साल की आपकी सर्विस होनी चाहिए, प्लस मतलब छब्बीस प्लस तीन में आप सुपरिंटेंडेंट तक जा सकते हो। ये तीस से ज़्यादा ही हो जाएगा अगर आप इस पोस्ट तक पहुंचते भी हो तो। तो आपसे यही मैं राय दूंगा कि प्रमोशन के भरोसे मत रहिए, मेहनत कीजिए और एग्ज़ाम दीजिए डिफरेंट अपनी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग। एसएससी के एग्ज़ाम देते रहिए, बैंकिंग के दीजिए, स्टेट गवर्नमेंट, बाकी रेलवे की ट्राई कर सकते हो आप, एंड इवन यूपीएससी की भी ट्राई कर सकते हो आप। हाँ, इसमें ये रहता है कि आपका काम जो रहता है वो यही रहता है कि आपका डायरेक्ट डिस्पैच वगैरह या आपका रेड वगैरह पे भी जा सकते हो आप, एंड मेनली ऑफिसर को असिस्ट करना होता है आपको, किसी भी टीम के साथ लगा देंगे आपको, आपको पोर्ट्स पे लगा सकते हैं आपको, एंड एयरपोर्ट्स पे, सी पोर्ट्स पे, वहाँ पे लगा सकते हैं आपको, ठीक है। एंड कमिश्नर वगैरह के साथ रख सकते हैं, वो जो काम बोलेंगे वो करे करना होगा आपको, एंड वो कोई भी ऐसा ख़राब काम नहीं बोलेंगे। एंड ऐसा भी नहीं है कि आप काम आपसे कुछ गड़बड़ हो जाता है कुछ दिक्कत आएगी, नहीं, नॉर्मली सब काम आप कर लोगे, सीख जाओगे। मेरी यही सलाह आपको कि आप प्लीज़ पढ़िए एंड इस पोस्ट पे मत रहिए। मैं खुद MTS हूँ अभी एंड I know मेरा एक्सपीरियंस वीडियो आपने देखा होगा। एंड देखिए, बेरोज़गारी से बहुत सही जगह है ये, सैलरी मिलेगी आपको, आगे पढ़ने के मौके मिलेंगे, ठीक है, एंड काफ़ी अच्छा रहेगा आपके लिए, एंड एक प्रेस्टीज भी मिलेगी, एक रिस्पेक्ट भी मिलेगी एज़ कंपेयर टू जिनके पास जॉब नहीं है, एंड दो वक्त की रोटी आप अच्छे से खा पाओगे। तो इस वीडियो को बस यहीं एंड करते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर करें, चैनल को SCBRIBE कर लें, बेल आइकन दबा लें। मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay safe, stay healthy.